आप लोग देखते हैं जब भी हमारे देश में hindi को राष्ट्रीय भाषा बनाने की बात होती है तो जो दक्षिण के भारत हैं ये आप देखते हैं कि विरोध करना शुरू कर देते हैं। और अभी हाल ही में हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह साहब ने मध्य प्रदेश में आप देखिए चिकित्सा यानी कि मेडिकल यानी कि डॉक्टरी की पढ़ाई hindi में शुरू करवाई है। और मध्य प्रदेश पहला ऐसा राज्य है जहाँ hindi में आप देखिए डॉक्टरी की पढ़ाई होगी। पाठ्यक्रम आपका जो होगा, सिलेबस जो होगा, जो किताबें होंगी वो सभी hindi में होंगी। और मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो भोपाल इसकी राजधानी है और इसकी सीमा छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र से लगती है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें हैं। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और आप देखिए hindi पर फिर से विवाद खड़ा हो गया है। और एक बात आप लोगों को जान लेनी चाहिए, अभी तक हमारी राष्ट्रीय भाषा hindi नहीं है। और आप देखते होंगे कि कई न्यायालय जो अदालतें हैं वो फैसला भी आप देखते हैं कि अंग्रेजी में देती हैं। और कई बार ये प्रश्न चिन्ह खड़ा होता रहा है कि अदालतों के निर्णय जो भी हों या सरकार के द्वारा कोई योजना लाई जा रही है उसका आप देखिए hindi में एक तरह से ट्रांसलेशन होना चाहिए और hindi में भी वो होना चाहिए और स्थानीय जो भाषाएँ हैं उनमें भी होना चाहिए। और स्थानीय भाषाओं में होने की वजह से क्या होता है कि वहाँ के लोगों को आसानी से वो समझ में आ सकेगा। आप लोगों ने गौतम बुद्ध महावीर स्वामी के बारे में पढ़ा होगा। वो जाते थे, देखिए जिस भी क्षेत्र में जाते थे उसकी स्थानीय भाषा में अपनी बातें कहते थे, लोग आसानी से उनकी बातों को समझ भी पाते थे। अब आप देखिए कि कहीं ऐसे hindi वाले क्षेत्र में आप लोग चले जाइए जहाँ लोगों को इंग्लिश ना आती हो और आप लोग इंग्लिश बोलने लग जाइए तो आप देखिए क्या वहाँ के लोगों को कुछ समझ में आएगा? कुछ नहीं आएगा। और आठवीं अनुसूची आप लोगों ने पढ़ी होगी संविधान की, इसमें 22 भाषाएँ वर्तमान में शामिल हैं। इसमें आप देखिए असमिया शामिल है, बंगला, गुजराती, hindi, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली और डोंगरी। इन भाषाओं में चौदह तो आप देखेंगे संविधान के प्रारंभ से ही शामिल हो गई थी। और आप देखेंगे उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी भाषा को 21वें संविधान संशोधन के द्वारा आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली को जोड़ा गया था। 2003 में आप देखेंगे बानवे संविधान संशोधन के द्वारा बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली को जोड़ा गया था। इस तरह से आप देखेंगे टोटल आपकी कितनी है, 22 भाषाएँ हैं।
और वर्तमान में ऐसी छह भाषाएँ हैं जिन्हें भारत में शास्त्रीय भाषा का दर्जा भी मिला है। तमिल को 2004 में, संस्कृत को 2005 में, कन्नड़ को 2008 में, तेलुगु को 2008 में, मलयालम को 2013 में और उड़िया को 2016 में। और आप देखिए बहुत सारी ऐसी भाषाएँ हैं जिन्हें आठवीं अनुसूची में शामिल करने की मांग भी समय समय पर उठती रहती है। तो अभी विवाद ये खड़ा हुआ है कि भारत के राष्ट्रपति को सौंपी गई राजभाषा समिति की रिपोर्ट के ग्यारहवें खंड पर कुछ दक्षिणी राज्यों की नाराजगी की प्रतिक्रियाएँ सामने आई हैं। वे रिपोर्ट को उन पर hindi थोपने के प्रयास के रूप में देखते हैं। और आपने देखा होगा जब नई शिक्षा नीति लागू होने की बात हो रही थी उस समय भी आपने देखा होगा दक्षिण भारत के राज्यों ने विरोध किया था। हिंदी भाषी राज्यों में आप देखेंगे आईआईटी, आईआईएम और केंद्रीय विश्वविद्यालयों में शिक्षा का माध्यम hindi होना चाहिए, ये मांग उठती रही है। इस पैनल की सिफारिश, इस पैनल ने सिफारिशें भी की हैं। और प्रशासन में संचार के लिए इस्तेमाल की जाने वाली भाषा hindi होनी चाहिए और पाठ्यक्रम को hindi में पढ़ाने का प्रयास किया जाना चाहिए। और आप देखिए कि आज के समय में उल्टी ही बात है, अगर आपको hindi नहीं आती है तो कोई शर्म की बात नहीं है, लेकिन आप देखते हैं इंग्लिश नहीं आ गई तो आपको बड़ी शर्म आएगी। हमारी जो भाषा जिसे हम लोग राष्ट्रीय भाषा कहते हैं कि इसे बनाने की मांग होती रहती है और उसे तहजीर भी कम दी जाती है। जहाँ भी नौकरी की बात होती है तो इंग्लिश इंग्लिश की बात होने लगती है। अन्य राज्यों में आप देखेंगे उच्च न्यायालय जहाँ कार्यवाही अंग्रेजी या क्षेत्रीय भाषा में की जाती है, hindi में अनुवाद उपलब्ध करा सकते हैं, क्योंकि अन्य राज्यों के उच्च न्यायालयों के फैसले अक्सर निर्णयों में उद्दित होते हैं। आप भले ही आप देखिए इंग्लिश में आप लोग फैसला दीजिए, चाहे आप लोग किसी और भाषा में दीजिए, लेकिन कम से कम अनुवाद करवाकर hindi में उसका फैसला उपलब्ध करवा दीजिए। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, बिहार, हरियाणा, राजस्थान में निचली अदालतें पहले से hindi का उपयोग करती हैं। और दक्षिण भारत में आप देखिए, खासकर आप देखिए अपनी तमिल में तमिल बोली जाती है, यहाँ अलग ही भाषा है। लेकिन यहाँ राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, उत्तर प्रदेश हो, हरियाणा हो, बिहार हो, छत्तीसगढ़ हो, झारखंड हो, यहाँ आप देखते हैं कि hindi ही अधिकतर बोली जाती है। और हिंदी भाषी राज्यों में केंद्र सरकार के अधिकारियों और अन्य कर्मचारियों द्वारा hindi के उपयोग को उनकी वार्षिक प्रदर्शन मूल्यांकन रिपोर्ट में दर्शाया जाएगा। ये पैनल की सिफारिश की गई पैनल के द्वारा। यह समिति की जिम्मेदारी और उत्तरदायित्व होगा कि आधिकारिक संचार में हिंदी भाषा को बढ़ावा दिया जाए और आधिकारिक दस्तावेज और निमंत्रण पत्रों में भाषा को सरल बनाने के लिए विशिष्ट प्रस्ताव है और आधिकारिक संचार में अंग्रेजी भाषा के उपयोग को कम करने और hindi के उपयोग को बढ़ावा बढ़ाने के लिए प्रयास किया जाना चाहिए। कई सरकारी नौकरियों में hindi का ज्ञान अनिवार्य होना चाहिए।
और सिफारिशें राज्य सरकारों, उनके संस्थानों, विभागों हेतु क्या लक्षित की गई हैं? तमिलनाडु, केरल जैसे राज्यों को राजभाषा अधिनियम उन्नीस एवं नियमों और विनियमों अधिनियम के 1976 के अनुसार छूट दी गई है। ये आप देखिए कहाँ की बात हो रही है, तमिलनाडु। तमिलनाडु चले जाइए आप लोग। चेन्नई इसकी राजधानी है, इसकी सीमा केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश से लगती है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में दो सीटें हैं, लोकसभा में उनतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में अठारह सीटें हैं। और तमिलनाडु के क्षेत्रफल आप देखें तो एक लाख तीस हज़ार अंठावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ की आधिकारिक भाषा तमिल है और अतिरिक्त आधिकारिक भाषा अंग्रेजी है। और इसीलिए आप देखेंगे कि यहाँ hindi का विरोध भी होता रहता है। और वहीं अगर हम लोग कर्नाटक की बात करें, किसकी? कर्नाटका की बात करें तो ये कर्नाटक आपको दिख रहा है। बेंगलोर इसकी राजधानी, गोवा हो, फिर चाहे आपका देखिए महाराष्ट्र हो, तेलंगाना हो, आंध्र प्रदेश हो, तमिलनाडु, केरल, इन सभी राज्यों से इसकी सीमा लगती है। यहाँ विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में अड़तीस सीट, लोकसभा में 28 सीटें हैं, ठीक है। और इसका क्षेत्रफल अगर आप देखें तो एक लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ की अगर हम लोग भाषा की बात करें तो आधिकारिक भाषा यहाँ की कन्नड़ है और क्षेत्रीय तुलु, कोडवा आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये भी याद रखिएगा, इन दोनों राज्यों को यही दो राज्य विरोध भी करते हैं, तो इसलिए इन्हें छूट भी दी गई है। कानून ए श्रेणी के उन राज्यों में लागू किया गया है जिस, जिनमें आधिकारिक भाषा hindi है। नियमों के अनुसार श्रेणी ए में बिहार, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड, राजस्थान, उत्तर प्रदेश राज्य, केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और अंडमान और निकोबार द्वीप द्वीप समूह शामिल है। श्रेणी बी में देखें तो गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़, दमन और द्वीप तथा दादरा व नगर हवेली शामिल हैं। अन्य राज्यों में जहां hindi का उपयोग पैंसठ परसेंट से कम है, श्रेणी सी के अंतर्गत सूचीबद्ध किया गया है। अब आप देखिए मध्य प्रदेश वालों को, उत्तर प्रदेश वालों को, बिहार वालों को hindi से कोई परेशानी नहीं है। वो तो कहते रहते हैं कि राष्ट्रीय भाषा बना दीजिए। समिति ने सुझाव दिया कि श्रेणी ए के राज्यों में hindi का शत प्रतिशत प्रयोग करने का प्रयास किया जाना चाहिए, यानी कि पूरा कामकाज किससे, hindi में ही होना चाहिए। श्रेणी ए के राज्यों में आईआईटी, केंद्रीय विश्वविद्यालयों और केंद्रीय विद्यालयों में शिक्षा का माध्यम hindi होना चाहिए, जबकि अन्य राज्यों में क्षेत्रीय भाषा का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। अब आप देखिए कि आपकी तमिलनाडु की बात कर लीजिए तो तमिल भाषा में वहाँ उपयोग होना चाहिए उसका। समिति के अनुसार सरकारी विभागों में hindi का प्रयोग हो। रक्षा और गृह मंत्रालय में hindi का प्रयोग शत प्रतिशत है, लेकिन शिक्षा मंत्रालय अभी भी उस स्तर तक नहीं पहुंचा है। और भाषा के उपयोग का आकलन करने के लिए समिति के कुछ मापदंड भी थे। दिल्ली विश्वविद्यालय, जामिया मिलिया इस्लामिया, बीएचयू, एएमयू सहित कई केंद्रीय विश्वविद्यालय में hindi का प्रयोग केवल 25 से 35 परसेंट है, जबकि इसे शत प्रतिशत होना चाहिए था।
और राजभाषा पर संसदीय समिति की देखें तो राजभाषा पर संसदीय समिति का गठन 1976 में राजभाषा अधिनियम उन्नीस की धारा चार के तहत किया गया था और संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन द्वारा अनिवार्य रूप से hindi के सक्रिय प्रचार के साथ आधिकारिक संचार में hindi के उपयोग की समीक्षा और प्रचार के लिए राजभाषा समिति का गठन किया गया था और समिति की पहली रिपोर्ट उन्नीस सौ सतासी में प्रस्तुत की गई थी और समिति का गठन और अध्यक्षता केंद्रीय गृह मंत्री करेता है। और उन्नीस के अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार 30 सदस्य लोकसभा से आप देखेंगे 20 सांसद और राज्यसभा से 10 सांसद होंगे इसमें। और अंसंसदीय पैनल संसद को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं, जबकि इसके विपरीत यह पैनल अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपता है, जो रिपोर्ट को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखेगा और सभी राज्य सरकारों को भेजेगा। कौन? राष्ट्रपति साहब। और hindi और अन्य क्षेत्रीय भाषाओं को बढ़ावा देने हेतु सरकार की तरफ से कुछ प्रयास भी किए जाते हैं। त्रिभाषा सूत्र, कोठारी आयोग उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ अड़सठ में जो आया था शिक्षा को लेकर, उसमें कहा गया त्रिभाषा सूत्र। पहली भाषा या मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा होगी। दूसरी भाषा आप देखेंगे हिंदी भाषी राज्यों में या अन्य आधुनिक भारतीय भाषाएँ या अंग्रेजी होगी। गैर हिंदी भाषी राज्यों में या hindi या अंग्रेजी होगी। तीसरी भाषा हिंदी भाषी राज्यों में यह अंग्रेजी या आधुनिक भारतीय भाषा होगी। गैर हिंदी राज्यों में यह अंग्रेजी या आधुनिक भारतीय भाषा होगी। कहने का सीधा सा मतलब है कि एक hindi हो जाए, एक इंग्लिश हो जाएगी और आप देखेंगे एक उनकी मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा हो जाएगी। और 2020 में जो आपकी नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई हुई है, इसमें hindi, संस्कृत और क्षेत्रीय भाषाओं को बढ़ावा देने का प्रयास किया गया है। और नई शिक्षा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति का मानना है कि कक्षा पाँच से संभवतः कक्षा आठ तक मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा का माध्यम होना चाहिए। और नई शिक्षा नीति 2020 में बहुभाषावाद और राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देने के लिए त्रिभाषा फार्मूले पर जोर देने का भी निर्णय लिया गया है। जैसे तमिलनाडु में आप देखिए एक hindi हो गई, एक तमिल हो गई और एक इंग्लिश हो गई, इसकी बात कही जा रही है। अन्य क्षेत्रीय भाषाओं की तुलना में भारत में hindi की स्थिति अगर आप लोग देखें तो वर्ष 2011 की भाषाई जनगणना के अनुसार भारत में 121 मातृभाषाएँ देखने को मिलेंगी और 8 करोड़ व्यक्तियों या यूँ कहें कि तैंतालीस दशमलव छः आबादी, छः परसेंट आबादी ने hindi को अपनी मातृभाषा घोषित किया है और 11 परसेंट आबादी ने hindi को अपनी दूसरी भाषा के रूप में बताया है। टोटल जो हमारी जनगणना जनसंख्या है ना, उसके परसेंट की बात हो रही है। तैंतालीस दशमलव छः परसेंट लोगों ने आबादी ने hindi को अपनी मातृभाषा घोषित किया है और 11 परसेंट आबादी ने hindi को अपनी दूसरी भाषा के रूप में बताया है। तो तैंतालीस दशमलव छः परसेंट लोगों को आप देखिए कोई परेशानी नहीं है, चाहे आप लोग hindi को राष्ट्रीय भाषा घोषित कर दीजिए। और अतः पचपन परसेंट आबादी hindi को या तो मातृभाषा के रूप में या अपनी दूसरी भाषा के रूप में जानती है। बहत्तर करोड़ उपयोगकर्ता और आठ परसेंट जनसंख्या के साथ बांग्ला भारत में दूसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है।
बंगला, मलयालम और उर्दू भाषाओं में गिरावट आई है, लेकिन हिंदी और पंजाबी बोलने वालों की संख्या बढ़ी है। वर्ष 1971 से वर्ष 2011 के बीच हिंदी बोलने वालों की संख्या 2.6 गुना बढ़कर 20.2 करोड़ से बावन दशमलव आठ करोड़ हो गई है। और हिंदी की अगर हम लोग संवैधानिक स्थिति की बात करें तो आप देखेंगे कि भारतीय संविधान की अनुच्छेद अनुसूची आठ में हिंदी सहित 22 आधिकारिक भाषाएँ भी शामिल हैं और हिंदी को भी शामिल किया गया है, ये भी याद रखिएगा। अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में यह हिंदी भाषा को विकसित करने के लिए इसके प्रसार का प्रावधान करता है ताकि ताकि यह भारत की मिश्रित संस्कृति में सभी के लिए अभिव्यक्ति के माध्यम से माध्यम के रूप में कार्य कर सके। अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस दो यह भी प्रावधान करता है कि अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस ए के प्रावधानों के बावजूद किसी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से उच्च न्यायालय की कार्यवाही में हिंदी कार्यवाही में हिंदी या किसी भी आधिकारिक उद्देश्य के लिए इस्तेमाल की जाने वाली किसी अन्य भाषा के उपयोग को अधिकृत कर सकता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ कितना तीन सौ तैंतालीस एक के अनुसार देवनागरी लिपि में हिंदी संघ की आधिकारिक भाषा होगी। राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ की धारा सात के तहत प्रावधान किया गया है कि अंग्रेजी भाषा के अलावा किसी राज्य में हिंदी या राजभाषा का उपयोग भारत के राष्ट्रपति की सहमति से राज्य के राज्यपाल द्वारा उच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय, आज्ञा आदि प्रयोजन के लिए अधिकृत किया जा सकता है। और एक बात और याद रखिएगा, एक तो हमारी राष्ट्रीय भाषा कम से कम होनी चाहिए और हिंदी को राष्ट्रीय भाषा बनाना है तो इसके लिए व्यापक आप देखिए कदम उठाने होंगे। सबसे पहले तो आप देखिए बड़ी-बड़ी जो न्यायालय हैं हमारे, चाहे बड़ी-बड़ी संस्थाएँ हैं, उनके निर्णय हिंदी में आने चाहिए। जब आपको हिंदी को राष्ट्रीय भाषा बनाना है, सबको जानने लायक बनाना है, तो अकेले आप देखिए कि शिक्षा को हिंदी में लागू कर देना कोई अंतिम निर्णय तो नहीं हो सकता है। तो चलिए बताइएगा आप लोग क्या सोचते हैं इस तरह के टॉपिक से। आप देखते हैं कि आपके एग्जाम में भी क्वेश्चंस आते रहते हैं, ठीक है।